नमस्कार, मैं प्रांशी राठौर और आप देख रही हैं NEXT9NEWS। साल 2024 में लोकसभा चुनाव होने वाले हैं और इन लोकसभा चुनाव के लिए रणनीतियां बनाना शुरू हो चुकी हैं विपक्षी दलों की तरफ से। दरअसल केंद्र में सत्ता में इन दिनों भारतीय जनता पार्टी है और बीजेपी को सत्ता से हटाने के लिए विपक्ष रणनीति यही बना रहा है कि कैसे भी करके महागठबंधन करना है। लेकिन इस महागठबंधन को लेकर सपा प्रमुख अखिलेश यादव के कुछ अलग ही फैसले हैं, कुछ अलग ही रणनीतियां हैं, क्योंकि देखा जाए तो अखिलेश यादव अपनी इस पार्टी को नेशनल लेवल तक पहुंचाना चाहते हैं, अपने पिताजी यानी कि नेताजी के सपने को पूरा करना चाहते हैं। और वहीं चाचा शिवपाल सिंह यादव का कहना यही है कि कैसे भी करके साल 2027 में मुख्यमंत्री बनाना है अखिलेश यादव को। वह ऐलान भी कर चुके हैं। लेकिन इस बीच देखा जाए तो अखिलेश यादव लगातार चुनौतियां दे रहे हैं कांग्रेस खेमे को। दरअसल जानकारी के लिए आपको बता दें कि अखिलेश यादव तमाम विपक्षी दलों के साथ बैठकें करते हुए देखे जा रहे हैं। राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक बीते कुछ दिनों पहले कोलकाता में हुई और यहां पर अखिलेश यादव ने तमाम वरिष्ठ नेताओं को आमंत्रित किया था, जैसा कि हमने आपको जानकारी दी ही थी। लेकिन कांग्रेस को साइडलाइन रखा गया और अब देखा जाए तो अखिलेश यादव कांग्रेस के गढ़ को निशाने पर बनाए हुए हैं, यानी कि रायबरेली और amethi seat को। अमेठी से इस वक्त सांसद हैं केंद्रीय मंत्री smriti irani. smriti irani जिन्होंने 2019 में राहुल गांधी को करारी हार का सामना करा दिया और अब smriti irani डंके की चोट पर यही कहती हैं कि राहुल गांधी एक बार फिर से मैदान में उतरे और वह उन्हें हार का सामना कराएंगी। लेकिन इस बार मैदान में समाजवादी पार्टी भी है। अखिलेश यादव अमेठी का दौरा किए तो वहीं रायबरेली का दौरा भी, और अब उन्होंने कांग्रेस की तरह ही smriti irani पर तंज कस दिए हैं। दरअसल अखिलेश यादव ने यहां पर अमेठी से सांसद और केंद्रीय मंत्री smriti irani पर निशाना साधते हुए साफ तौर पर कहा कि आज सिलेंडर के दाम ग्यारह सौ रुपए से अधिक हो गए हैं। आपके बगल की amethi seat से सिलेंडर वाली सांसद अब क्यों दिखाई नहीं देती हैं। उनका कहना रहा कि बीजेपी ने गरीबों के घर में ताला आ, लाल वाला सिलेंडर तो पहुंचा दिया, लेकिन गरीबों के लिए इस महंगाई में सिलेंडर भरवाना मुश्किल है। अखिलेश यादव ने लोगों को आगाह किया और कहा कि अगर चौबीस के चुनाव में बीजेपी फिर जीत गई तो देश में लोकतंत्र ही खत्म हो जाएगा। हम सभी को मिलकर लोकतंत्र को बचाने की लड़ाई लड़ने के लिए तैयार होना होगा। भाजपा सरकार के हर अन्याय से केवल समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ता ही लड़ रहे हैं। उनका साफ तौर पर कहना यही रहा। दूसरी ही तरफ वह कहते हैं कि आज गांव के सारे युवा बेरोजगार और सरकार झूठे दावे करके बरगला रही है। प्रति व्यक्ति आय दोगुनी होने का भाजपा दावा कर रही है, वो झूठा है।
तो फिलहाल देखा जाए अखिलेश यादव ने ये बातें कही। smriti irani जो एक बार फिर से अमेठी से चुनाव लड़ती हुई नजर आएंगी और दावे ये किए जा रहे हैं कि अगर राहुल गांधी की सांसदी वापस आती है तो वह अमेठी से चुनाव लड़ सकते हैं या फिर किसी अन्य सीट से, लेकिन रायबरेली से प्रियंका गांधी वाड्रा को लेकर दावे किए जा रहे हैं। देखना होगा कि smriti irani यहाँ पर कांग्रेस और समाजवादी पार्टी का किस तरीके से सामना करती हैं और जीत किसकी होगी, ये वक्त के साथ साथ ही पता चलेगा। इस खास रिपोर्ट में इतना ही। बाकी की तमाम अपडेट्स के लिए आप देखते रहिए NEXT9NEWS।